हेलो डियर फ्रेंड्स, स्वागत है आपका RDTopking में एक नए अपडेट के साथ। तो आज के लिए एक गुड न्यूज आ चुकी है जो कि पंद्रह सौ उनचालीस pharmacist के लिए, जिनका कि फॉर्म अप्लाई आज से शुरू हो चुकी है। आज हो गई है आपका पाँच अप्रैल, आज से आपका जो फॉर्म अप्लाई शुरू हो चुकी है, ठीक है। तो मैं आपको इसमें पूरा डिटेल बताने वाली हूँ कि कौन सा document आपको लगने वाला और आपको किन गलतियों पे ध्यान रखना जो कि आपको गलती नहीं करनी है। तो मैं आपको इसमें पूरी जानकारी देने वाली हूँ, तो आप इसे पूरा वॉच कीजिएगा, स्किप नहीं कीजिएगा, नहीं तो आपको कन्फ्यूजन हो सकती है। तो चलिए मैं आज आपको बताने वाली हूँ कि आपका कौन सा document लगने वाला और किन से गलतियों पे आपको ध्यान रखना। और आप लोग से एक रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करते हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और अपने फ्रेंड्स के बीच अधिक से अधिक शेयर करें। तो चलिए अब मैं आपका जो official notice है उस पर आपको सारा डिटेल बताती हूँ, ठीक है। तो चलिए अब तो आप देख सकते हैं ये आपका विज्ञापन जो है ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुकी है, आप भी इस पे जाके चेक कर सकते हैं इस नोटिफिकेशन को। अगर आप ये नोटिफिकेशन देखना चाहते हैं तो मैं आपको TELEGRAM LINK में भी शेयर कर दूंगी, ठीक है, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में TELEGRAM LINK मिल जाएगी, ठीक है। तो चलिए इसमें आप देख सकते हैं जो आपका ऑनलाइन आवेदन करने का तिथि है, सो आज का डेट है, आज से ये स्टार्ट हो चुकी है और आपका लास्ट डेट जो है वो चार मई तक का, ठीक है। तो इसमें देखिए सबसे पहले बात कि आपको यहाँ गौर करना है कि कौन सी गलती आपको नहीं करनी है। तो ठीक है, तो इसमें देख सकते हैं अनिवार्य शैक्षणिक योग्यता जो है अपने इंटर से जो है विज्ञान से आपने पास किए होंगे, तो आपने जब ट्रेनिंग किया तो आप ये कंफर्म ही कर ही चुके हैं, ठीक है। दूसरी है कि आपके पास जो है डिप्लोमा का जो डिग्री है वो आपके पास पूर्ण डिग्री होगी, ठीक है। ऐसा नहीं कि आपके पास रजिस्ट्रेशन या डिप्लोमा नहीं है तो आप फॉर्म फिलअप करने में आपको दिक्कत हो सकती है, ठीक है। यानी दिक्कत क्या होगी, आप फॉर्म फिलअप नहीं कर पाएंगे, आपके पास रजिस्ट्रेशन और डिप्लोमा होना अनिवार्य है, ठीक है। और इसमें क्या ध्यान देना है आपको, सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट, ठीक है। देखिए इसमें क्या क्या है, अभ्यर्थी को बिहार फार्मेसी काउंसिल से रजिस्ट्रीकृत होना आवश्यक है। यानी अगर आपने अदर स्टेट से अगर आपने ट्रेनिंग किया है तो आपको बिहार से रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य है, यानी आप बिहार रजिस्ट्रेशन ट्रांसफ़र करवा लीजिए, ठीक है। और अगर आप अदर स्टेट के हैं और आप बिहार में जॉब करना चाहते हैं तो भी आप अपने स्टेट से बिहार में आपको रजिस्ट्रेशन जो है ट्रांसफ़र कराना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो फिर आपका मान्य नहीं होगा, ठीक है। तो आगे चलिए, आगे इसमें आप देख सकते हैं आपका ये सीटों की लिस्ट है जो कि आप देख सकते हैं। टोटल सीट आपका पंद्रह सौ उनचालीस है, तो इसमें मेल फीमेल दोनों के लिए है, तो ये आपका उसी का लिस्ट दिया गया है, ठीक है। तो देख सकते हैं। और इसमें आगे क्या कहा है, जो आपकी न्यूनतम आयु होनी चाहिए वो दो हज़ार उन्नीस का ही लिया गया, यानी कि एक अगस्त दो हज़ार उन्नीस तक में ही आपकी आयु इक्कीस वर्ष होनी चाहिए, तभी आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। अगर आपका तेईस में इक्कीस वर्ष हो रहा है दो हज़ार तेईस में, तो आप फॉर्म फिलअप नहीं कर पाएंगे, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। और इसमें अधिकतम मैक्सिमम आयु भी आप देख सकते हैं, इसमें दिया गया है।
जो जनरल के लिए सैंतीस वर्ष है और वोमेन के लिए चालीस वर्ष है और जो वह पिछड़ा वर्ग के हैं उसके लिए चालीस वर्ष है, मेल के लिए, सॉरी मेल फीमेल दोनों के लिए, और इसमें अनुसूचित जाति के लिए आपका बयालीस वर्ष है, ठीक है। तो आगे चलिए, आगे मैं अब आपको इसमें कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट ही आपको मैं क्लियर करूँगी, ठीक है। तो इसमें आप देख सकते हैं अगर आपका इंटर का अच्छा खासा मार्क्स है तो आपको उस वहाँ से तीस अंक मिलने वाले हैं और अपने डिप्लोमा का पच्चीस अंक मिलेगा। अगर आपके पास हायर क्वालिफिकेशन है, यानी आपने बी फार्मा भी किया है और एम फार्मा भी किया है, तो उनका भी नंबर आपको मिलने वाला है बीस अंक, ठीक है। और अगर आप कहीं सरकारी अस्पताल में कार्य कर रहे हैं, अभी कार्यरत हैं, तो आपको उसका एक साल का आपको पाँच अंक मिलने वाला, जो कि टोटल पच्चीस अंक आपको यहाँ मिलेगा, मैक्सिमम यानी पाँच साल तक का मिलने वाला है, ठीक है। और आप लोग को यहाँ पे एक चीज़ और क्लियर करना चाहती हूँ कि अगर आप कहीं सरकारी अस्पताल में कार्यरत हैं तो आपको सी एस सर से ही बनवा के दीजिएगा, अपना वर्क एक्सपीरियंस जो दीजिएगा वो सी एस सर से ही दीजिएगा, अदर किसी और का देते हैं तो आपका मान्य नहीं होगा। इन बातों का आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो आगे चलिए, आगे मैं अब आपको बताऊंगी कि आप लोग का जो फ़ोटो है वो किस प्रकार के देने हैं। तो मैंने आप लोग को फ़ोटो के बारे में क्यों बोला, क्योंकि ऐसा स्टूडेंट अक्सर गलती करते हैं, ठीक है। तो फोटोग्राफ के लिए देख सकते हैं अभ्यर्थी का हाल का फ़ोटो खींचा होना चाहिए जो कि तीन माह के अंदर का। तो मैं आपसे यहाँ पे कहूँगी कि आप वर्तमान का ही फ़ोटो दे दीजिएगा, यानी कि अभी आज से फॉर्म स्टार्ट हुआ था आप आज का ही फ़ोटो खिंचवा लीजिए, तभी आप फॉर्म में वही फ़ोटो दीजिएगा, ठीक है। पुराना क्यों दीजिएगा, जिससे प्रॉब्लम हो जाए वो ऐसा काम नहीं करना है आप लोग को, ठीक है। और आपका जो बैकग्राउंड रहना चाहिए वो देख सकते हैं सफ़ेद यानी वाइट बैकग्राउंड रहना चाहिए, ठीक है। और फोटो पे किसी प्रकार का छाया नहीं होना चाहिए, नहीं साफ सुथरा फोटो आपका होना चाहिए, चश्मा लगा नहीं रहना चाहिए, बिना चश्मा का फोटो खिंचवाएं, ठीक है। इन बातों का आप ध्यान रखिए। बाद में आप लोग अगर दे देते हैं तो बाद में फिर आप लोग को परेशानी होती है कि मैंने कलरफुल दे दिया, तो आप कलरफुल नहीं देंगे, ठीक है। और इसमें जो महत्वपूर्ण पॉइंट बोला गया है वो मैं आपको एक बार सुन क्लियर कर देना चाहती हूँ, जिससे कि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो। तो चलिए मैं आपको इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स वो, वो मैं आपको बता देती हूँ। तो आप देख सकते हैं इन्होंने पॉइंट मार्क किया हुआ है महत्वपूर्ण निर्देश, ठीक है। तो इसमें देख सकते हैं आपका शैक्षणिक योग्यता का प्रमाण पत्र एवं अंक पत्र की प्रति तथा आरक्षण से संबंधित सूचना की प्रविष्टि कर सभी वांछित प्रमाण पत्र विहित कॉलम में अपलोड करना सुनिश्चित करेंगे। कोई भी प्रमाण पत्र अपलोड नहीं किए जाने पर अभ्यर्थियाँ रद्द करने हेतु आयोग स्वतंत्र है। यानी अगर आप किसी प्रकार का document अपलोड नहीं करते हैं, आप खाली छोड़ते हैं, ये आपकी गलती है, वो आपकी इस अभ्यर्थना को रद्द भी कर सकती है, आयोग स्वतंत्र है। तो आप इन सब पॉइंट को बिल्कुल गौर करके रखिएगा, ठीक है। ऑनलाइन आवेदन में किए गए प्रविष्टि के अनुसार काउंसलिंग के समय मूल प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना अनिवार्य, यानी जो आप ऑनलाइन में दीजिएगा वो सब आपको काउंसलिंग में लेके जाना है, ठीक है।
आगे चलिए, इसमें कहा है अधिमानता का दावा करने वाले उम्मीदवारों को बिहार राज्य के सरकारी अस्पतालों में संविदा पर कार्यरत pharmacist का कार्यान्वयन संबंधित प्रमाण पत्र निर्गत करने के लिए संबंधित अस्पताल के अधीक्षक उपाध्यक्ष, जो कि मैंने आपको बता दिया कि आपको किससे करवाना है, ठीक है। ठीक है, आपको मैंने बताया कि आपको जो और एक चीज़ यहाँ कर, क्लियर कर देना चाहते हैं, अगर आप प्राइवेट में वर्क कर रहे हैं, अगर प्राइवेट का वर्क एक्सपीरियंस दीजिएगा तो वो मान्य नहीं होगा। आपको जब भी देना है तो वो सरकारी अस्पताल का ही देना है, ठीक है। आगे आप देख सकते हैं इसमें क्या क्या योग्यता से संबंधित सभी प्रमाण पत्र यथा शैक्षणिक प्रमाण पत्र, आरक्षण हेतु निर्गत प्रमाण पत्र, कार्य अनुभव प्रमाण पत्र वही मान्य होगा जिसका उल्लेख उम्मीदवार ने अपने ऑनलाइन आवेदन में पत्र में किया है। उक्त सभी प्रमाण पत्रों के निर्गत होने की तिथि यानी आपका आरक्षण का जो भी है और वर्क वर्क एक्सपीरियंस का और आपका शैक्षणिक प्रमाण पत्र यानी कि आपका जो डिप्लोमा फार्मेसी का है वो सारे का जो आपका निर्गत करने की उसमें जो आपका इशू डेट रहता है वो आपका कब तक कब का होना चाहिए, तो चार मई का होना चाहिए। इसके बाद का होगा तो आपका वैलिड नहीं माना जाएगा, ठीक है। तो और एक चीज़ आप लोग को यहाँ पे मैं क्लियर करना चाहती हूँ कि अगर आप लोगों ने एन सी एल नहीं बनाया, ठीक है, नॉन क्रीमी लेयर में अगर आप आते हैं आपने नहीं बनाया है, ई डब्ल्यू एस में आते हैं आपने नहीं बनाया है, और अगर फ्रीडम फाइटर में आते हैं आपने फ्रीडम फाइटर का document नहीं बनाया है, अगर आप दिव्यांग में आते हैं तो दिव्यांग सर्टिफिकेट नहीं बनाया तो आप जल्द से जल्द बनवा लीजिए। आपको अभी ही देना, अगर अभी आप नहीं देते हैं बाद में अगर modification में आप देते हैं उस टाइम हो सकता है आपका मान्य नहीं होगा। तो इन सब बातों का आप निश्चित रूप से गौर कर लीजिएगा, आपको जल्द से जल्द बना लेना है। सबसे पहले आपको जाति आवासीय आय बनाना है, ठीक है, उसके बाद ही आपका एन सी एल बनता है। तो इन सब काम को आप जल्द से जल्द कर लें। और आप लोग एक चीज़ यहाँ क्लियर करना चाहती हूँ कि आप लोग जो है आज से फॉर्म फिलअप शुरू हुआ तो आप दो दिन रुक करके ही फॉर्म फिलअप कीजिएगा, इससे पहले आप नहीं कीजिएगा। आई होप आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी, ठीक है। तो और आपको मैं इस पर डिटेल जानकारी के लिए नेक्स्ट वीडियो लेकर आऊँगी जिसमें आपको और मैं डिटेल जानकारी आपको दूंगी। Thank you.